नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel State Zob. दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों छोटी यूट्यूबर हो, आपकी एक सब्सक्राइब हमारे लिए मोटिवेशन की काम करता है, आप लोगों के लिए काम करने का। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों IGI Aviation Service Private Limited जो कि एक लीडिंग एविएशन सर्विस है, जो कि एयरपोर्ट सर्विस है, इसमें इसके द्वारा दिल्ली पे कस्टमर सर्विस एजेंट का रिक्रूटमेंट होने वाला है। दोस्तों टोटल वैकेंसी एक हज़ार चौहत्तर, advertisement number zero seven oblique I G I A S oblique दो हज़ार चौबीस ओब्लिक सी एस ए। दोस्तों आप लोगों को पर मंथ सैलरी मिलेगा पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार मिलेगा। क्वालिफिकेशन दोस्तों ट्वेल्व पास, अगर आपने क्लास ट्वेल्व का फाइनल एग्जाम दिया है, रिजल्ट के लिए वेट कर रहे हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एज लिमिट अठारह से लेकर थर्टी ईयर, एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी को three year, S C S T को फाइव ईयर। दोस्तों job category central government job है और जॉब लोकेशन दिल्ली होगा। सिलेक्शन प्रोसेस रिटन एग्जाम होगा। दोस्तों ये है दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो 6 मार्च 2023 को निकला। पहले नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हो, यहाँ पर डेट भी दिया हुआ है, 6 मार्च से अप्लाई स्टार्ट हुआ है। ये देखिए कस्टमर सर्विस ट्वेल्व पास चाहिए आपका, एज लिमिट अठारह से लेकर थर्टी ईयर। रिलैक्सेशन के बारे में नहीं बताया लेकिन रिलैक्सेशन मिलता है ओबीसी को three year, S C S T को फाइव ईयर। दोस्तों नोट ये जो दिखा है, महिला एंड पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। बीच में एक ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, एविएशन कम एयरलाइन सर्टिफिकेट अथवा डिप्लोमा नॉट रिक्वायर्ड। डिप्लोमा की कोई ज़रूरत नहीं है, एविएशन या फिर एयरलाइन सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों क्लास ट्वेल्व रिजल्ट जो लोग वेट कर रहे हो वो भी अप्लाई कर सकते हो, लिखा है यहाँ पे। दोस्तों आप लोगों को जो देखिए रिटन एग्जाम किस प्रकार होगा और सिलेबस क्या क्या है यहाँ पे। रिटन एग्जाम सौ मार्क का होगा और डेढ़ घंटा आप लोगों को एग्जाम के लिए टाइम मिलेगा। आपको रिटन एग्जाम जनरल अवेयरनेस पच्चीस मार्क पच्चीस क्वेश्चन, एविएशन नॉलेज पच्चीस मार्क पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश नॉलेज पच्चीस मार्क पच्चीस क्वेश्चन, एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग पच्चीस मार्क पच्चीस क्वेश्चन। दोस्तों आप आते हैं डिटेल सिलेबस में। डिटेल सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में जो आपको पढ़ना होगा, the question is the part of the measurement of the candidate general learning ability. The question will be broadly based on alpha numeric series, जो विषय आपको पढ़ना होगा, alpha numeric series, coding and decoding, analogy, following directions, similarities and differences, jumbling, problem solving, and analysis, non verbal reasoning based on diagrams, age calculation, calendar and clock etcetera. ये आपको पढ़ना होगा रीजनिंग पार्ट में। अभी है दोस्तों जनरल इंग्लिश। जनरल इंग्लिश में आपको पढ़ना होगा the candidate understanding of the basic of English language. English language basic knowledge है वो आपको जानना चाहिए। Its vocabulary, grammar, sentence structure, synonyms शब्दार्थ, एंटोनम यानी विपरीत शब्द, and its correct uses. Synonym और एंटोनम का करेक्ट यूजेस भी आपको आना चाहिए etcetera. And to test comprehension, एक छोटा सा कॉम्प्रिहेंशन कॉम्प्रिहेंशन भी दिया जाएगा। A simple paragraph may be given and question based on the paragraph to be asked. एक कॉम्प्रिहेंशन या फिर एक छोटा पैराग्राफ की तरह दिया जाएगा जिसको आपको पढ़ना है, पढ़ के समझना है, वहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछेगा, उसका जवाब आप लोगों को देना होगा इंग्लिश पार्ट में, ठीक है। और सिनोनम, एंटोनम्स, सेंटेंस स्ट्रक्चर और एक पैरा दिया जाएगा, पैराग्राफ टाइप या फिर कॉम्प्रिहेंशन, इसको पढ़ के आपको आंसर करना है। ये आप जानते हो, स्कूल में भी ये करते हो एग्जाम में। दोस्तों जनरल अवेयरनेस से आपको पढ़ना होगा। A broad coverage of the test will be social studies, जिसमें आएगा history, geography, arts and culture, civics, economics, ये सब पार्ट आपको पढ़ना होगा। और साथ में आपको पढ़ना होगा general science and environmental studies up to twelfth standard. Class twelve तक जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो साइंस है वो आपको पढ़ना है, ठीक है। एविएशन नॉलेज, एविएशन नॉलेज में 25 मार्क, इससे आपको पढ़ना होगा Indian aviation, airport name, airport terminologies, civil aviation, airport codes, knowledge of international airport, ये सब वगैरह आपको जानना होगा, ठीक है। सौ मार्क का वो एग्जाम होगा रिटर्न, एक मार्क करके एग्जाम होगा। No mark would be awarded for unattempted, अगर आपने किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया तो आपका मार्क नहीं मिलेगा आपको। The level of the exam will be class twelve standard का एग्जाम होगा, ठीक है। आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको पढ़ाई करना है। The exam will be conducted in bilingual English and Hindi. Question paper आपको हिंदी में भी मिलेगा, इंग्लिश में भी मिलेगा। अब जो भाषा आपको पसंद है वो, वो भाषा चूज कर सकते हैं। There will be no negative marking, यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आप सौ में से सौ आंसर कर सकते हो, ठीक है। गलत जवाब होने से मार्क काटा नहीं जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन दोस्तों, while filling the online application form the applicant should carefully decide about his her choice of exam center. जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करोगे तो आपको केयरफुली चूज करना है आपका एग्जाम सेंटर, आप कहाँ पे एग्जाम दोगे, ठीक है। आप जहाँ चूज करोगे वहीं पे आपका एग्जाम होगा, ठीक है। मैं एग्जाम सेंटर आ रहा हूँ।
दोस्तों देखिए नेक्स्ट ऑप्शन में बताया गया है कैंडिडेट को बहुत केयरफुली एग्जाम सेंटर चूज़ करना है। अगर आपने एक एग्जाम सेंटर चूज़ कर लिया तो वो दोबारा से आप चेंज नहीं कर सकते, इसलिए आप सोच समझ के एग्जाम सेंटर सोच कीजिएगा। ज़रूरत पड़े तो टाइम लीजिएगा, उसके बाद आपने अपना एग्जाम सेंटर सोच करना है, ठीक है। दोस्तों आप यहाँ पर तो बताया गया आप एग्जाम सेंटर चूज़ नहीं कर सकते, लेकिन लास्ट ऑप्शन में बताया गया है कि ये जो IGI Aviation के पास अथॉरिटी है वो अपने हिसाब से एग्जाम सेंटर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर वो चाहे कि ये एग्जाम सेंटर यहाँ पर नहीं होगा, इसको चेंज किया गया है, तो आपको बता ही दिया जाएगा कि एग्जाम सेंटर चेंज करके इसको यहाँ से यहाँ से वहाँ ले गए हैं आप लोगों को, तो अब आप जा सकते हो, ठीक है। ये अथॉरिटी उनके पास है, लेकिन आप सोच समझ के एग्जाम सेंटर चूज़ कीजिएगा। ये है आपका एग्जाम सेंटर स्टेट यूनिट, पहले बिहार एंड उत्तर प्रदेश, वहाँ पे जो एग्जाम सेंटर होगा आगरा, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, वाराणसी, पटना, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, ठीक है। और झारखंड, उसके बाद झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, इसमें आपको है झारखंड के से रांची, उड़ीसा से भुवनेश्वर और वेस्ट बंगाल से कलकत्ता, सिलीगुड़ी। कर्नाटका एंड केरला से बेंगलुरु, मैसूरू, एमाकुलम, एमाकुलम, कन्नूर, तिरुवनंतपुरम। दोस्तों छत्तीसगढ़ एंड मध्य प्रदेश से आएगा भोपाल, इंदौर, जबलपुर, बिलासपुर, रायपुर। आसाम, मणिपुर से आएगा गुवाहाटी, इम्फाल, डिब्रूगढ़। दोस्तों दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड से आएगा देहरादून, न्यू दिल्ली, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर। दोस्तों चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर एंड पंजाब के लिए चंडीगढ़, शिमला, जम्मू, श्रीनगर, अमृतसर एंड जालंधर। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना के लिए विशाखापट्टनम, चेन्नई, मादुराई, हैदराबाद। महाराष्ट्र, गुजरात एरिया के लिए नागपुर, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, सूरत, बड़ोदरा, राजकोट। यह है आपका एग्जाम सेंटर। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों सिलेक्शन जो होगा दोस्तों, यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होगा 100 मार्क का। रिटन टेस्ट के बाद आपका एक इंटरव्यू लिया जाएगा और दोनों की कॉम्बिनेशन से रिटन टेस्ट के जो मार्क मिलता है और आपकी पर्सनालिटी टेस्ट के बाद जो आपका पर्सनालिटी टेस्ट से जो मार्क्स आएगा, दोनों को वो कंबाइन करके आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, ठीक है। इसलिए आपका इंटरव्यू भी, इंटरव्यू के लिए भी आप लोगों को प्रिपेयर रखना है, क्योंकि दोनों की परफॉर्मेंस के बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यहाँ पे हाउ टू अप्लाई का ऑप्शन दिया गया है, आप लोग चाहे तो यहाँ पे जो ऑप्शन फॉलो करके भी आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। दिन भर आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ, छोटी यूट्यूबर हूँ।
हम आपसे उम्मीद करते हैं एक सब्सक्राइब, आपकी एक सब्सक्राइब हमारे लिए मोटिवेशन की तरह काम करता है आप लोगों के लिए काम करने का। अगर आप लोग चाहे तो रेगुलर आप लोगों के लिए काम करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मोटिवेट कीजिएगा। दोस्तों फिलहाल ये नोटिफिकेशन लिंक और ऑनलाइन Apply Link के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पे जाइए, वहाँ पर मैंने ये नोटिफिकेशन लिंक और Apply Link दे दिया। दोस्तों thank you for watching, channel को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों थोड़ा डिटेल्स और रह गया। ऑनलाइन अप्लाई दोस्तों 6 मार्च से स्टार्ट हुआ है। ऑनलाइन अप्लाई का लास्ट डेट 22 मई 2024। दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। Official site W W W dot I G I aviation Delhi dot com. दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। Best of luck.